हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए Patiala salwar लेकर आई हूँ और ये सलवार मैं सवा दो मीटर फैब्रिक से बना रही हूँ। पहले बेल्ट कट करनी है। बेल्ट के लिए फैब्रिक को एक बार फोल्ड करना है। फैब्रिक लेंथ लेनी है। बेल्ट सात इंच की तैयार करनी है तो लेंथ नौ इंच ले रही हूँ। तो यहाँ पे दो इंच फैब्रिक मैंने फोल्ड करने के लिए और सिलाई के लिए ऐड की है। यहाँ से बेल्ट को कट करना है। तो बेल्ट की लेंथ तो हमने नौ इंच ली है, बेल्ट सात इंच की तैयार होगी और यहाँ से मैंने बेल्ट को कट कर लिया है। बेल्ट की चौड़ाई बता रही हूँ, या तो बेल्ट की चौड़ाई आप कमर मेजरमेंट के अकॉर्डिंग रख सकती हैं या फिर आप स्टैंडर्ड साइज़ की सलवार बना रही हैं तो उसकी चौड़ाई हम चौबीस इंच ही रखते हैं। यदि आप हैवी सलवार बना रही हैं तो कमर मेजरमेंट के अकॉर्डिंग आप इसकी चौड़ाई रखें। फिक्स मार्क प्लस में आठ इंच फैब्रिक हम अधिक ऐड करते हैं फोल्ड बेल्ट में। पार्ट्स की कटिंग के लिए फैब्रिक को एक बार फोल्ड करना है, फिर हम इसे दोबारा से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे फैब्रिक को फुल लेयर में फोल्ड किया है। चौड़ाई मोहरी के अकॉर्डिंग लेनी है। पार्ट्स मैं छः इंच के बनाऊंगी, चौड़ाई मैंने साढ़े सात इंच ली है। लेंथ लेनी है। पार्ट्स मैं तैयार करूँगी तैंतीस इंच के और लेंथ हम रखेंगे चौंतीस इंच। तो यहाँ पे चौंतीस इंच पे मार्क करके साइड से फैब्रिक को मैंने कट कर लिया है। अब इधर की तरफ से भी हम ये कटिंग करेंगे। सलवार हमारी चालीस इंच की और सलवार हमारी चालीस इंच की तैयार होगी, सात इंच की बेल्ट और तैंतीस इंच के ये पार्ट्स। तो यहाँ पे मैंने ये पार्ट्स कट कर लिए हैं। बची हुई फैब्रिक से मोहरी और बेल्ट में ऐड करेंगे। तो ये टू पार्ट्स हैं। तो पार्ट्स हमें एक तरफ रखने हैं और कली के लिए फैब्रिक लेनी है। तो यहाँ पे मैंने कली के लिए फैब्रिक ली है और इसे एक बार फोल्ड किया है। चौड़ाई की तरफ से मैंने इसे फोल्ड किया है और हमें यहाँ पे कली की लेंथ लेनी है। कली की लेंथ पार्ट्स के अकॉर्डिंग रखेंगे। पार्ट्स की लेंथ चौंतीस इंच है तो यहाँ पे हम कली की लेंथ भी चौंतीस इंच ही रखेंगे। तो इधर की तरफ से हमें चौंतीस इंच भी मार्क करना है और फिर हम दूसरी तरफ मार्क करेंगे। अब की बार हमने कली की लेंथ इधर से ली है और दूसरी बार में कली की लेंथ हम यहाँ से रखेंगे। तो यहाँ भी हमें चौंतीस इंच भी मार्क करना है और दोनों मार्कों को मिलाते हुए तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पे मैंने ये तिरछी लाइन ड्रॉ की है। सबसे पहले एक साइड फैब्रिक की खुली साइड है, ये बंद साइड है। बंद साइड की तरफ से हम इसे कट करेंगे यहाँ से। ऐसे आप लास्ट तक इस फैब्रिक को कट करें और फिर तिरछी लाइन को हमें कट करना है। तो यहाँ पे मैंने फोर कली कट की है। फोर कली हम एक साथ रखेंगे। आसन का मेजरमेंट लेना है।
सात इंच का आसन बेल्ट में तैयार रहेगा और यहाँ पे हम आसन की लेंथ रखेंगे दस इंच और आसन हमारा नौ इंच का तैयार होगा। कटिंग करेंगे। सलवार की वीडियो कंप्लीट हो गई है। यदि फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो सही लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएँ आपको हमारी वीडियो कैसी लगी है। और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।